हेलो यूट्यूब, I hope you are doing fine आज की वीडियो में मैं आपको पताऊंगा कि जो न्यू रिलीस्ट गेम है उन्चार्टेट जो भी PC में रिलीस होई है उसके जो क्रेशेज हैं जैसे कि अन्सपोर्टेट CPU एन अन्सपोर्टेट GPU और लैग यह सब कैसे fix किया जाए मैं इस छोड़ी सी वीडियो में आपको पताऊंगा step by step और आपको वीडियो skip नहीं करनी अगर आप skip करेंगे तो हो सकता है आपको वो fix complete ना हो वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को subscribe करें और मेरी वीडियो को like करना मत भोलिएगा so let's get started तो सबसे पहले आपने run application को खुलना एठीक है उसके बाद आपने इसमें type करना है temp temp just temp OK आपने इसमें type कर लिया यह आप करेंगे इसमें उसके बाद OK करेंगे उसके बाद जिस्टे भी इसमें file वो सब को select करके आपने delete करना है delete करना है सब कुछ जितना भी है डिलीट करना है सिवाए इस दो फाइल के इसके कर देना है ठीक है उसके बाद दुबारा से अपने रन खोलना है बट इसमें अपने करना यह है कि टैंप के आगे और पीछे पर सेटेज के साइन दे कि आपने करना है उसके बाद यह फोल्डर आ खोलना है उसके बाद प्री फैच सर्च करना है अपने प्री फैच प्री फैच सर्च करने के बाद आपने ओके करना है ओके के बाद आपने कंटिन्यू करना है फिर सेलेक्ट करके इन को भी यहां से डिलीट कर देना है आपने और यह जो फाइल्स हैं कि लास में उसको आपने में skip करना है ठीक है तैन आपको जो री साइकल वह भी हेम्टी होना चाहिए उसको अपने पुरा completely empty करना है और continue करना है जिते हैं आप फाइर स्रीट किया वह सारी साइकल वह में चले गए तो आपने डिलीट करना है सब कुछ दैन यह जो मैंने link description में दी हु Oi होजआ डाउनलोड करनी है जो कि अइन सपौर्टीट CPU F admiration उसको अपने download करके extract करना है extract करने के बाद आपने इसको open करना है जिए ये जो Direct alguma एक्स इंस्टाॉलर है Direct type international को आपने इश्टाल करना है यह आपके जो DirectX Version इसको अपडेट कर देगा ठीक है उसको आपडेट करना है तो इसको next इसको करेंगे next आप अब यह इसको इंस्टाल होने देंगे जब इंस्टाल हो जाएगा उसके बाद आपने खुलना है cmd command prompt cmd आप खोलने के बाद यह जो आपने command यह लिखी हुई है यह आपने कॉपी करके simply आप पेस्ट करना है सो हम टाइब करेंगे cmd ओके यह command prompt एप उसको आपने run as administrator करना है ओके करेंगे उसके बाद यह open हो जाएगा और यह जो तीन commands हैं वो आपने copy करके इसमें paste करते जाना है just like that आपने कोई भी step skip नहीं करना है अगर आप skip करेंगे तो आपका वो काम का नहीं रहेगा जितने भी आपने steps पिछले की हैं यह भी आपने copy कर लिया यह आपने copy करके आप paste कर दिया यह सारा okay हो गया है successfully हो गया है completed अब आप अपना game run करके enjoy करें तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी वीडियो को शेर दरू कीजएगा एंड लाइक करना मत भूलेगा एंड मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा तो मिलेंगे एंगली वीडियो में तब तक के लिए अलाफिस